हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोनिका और मैं आज आपके लिए malai laddu की रेसिपी लेके आई हूं। ये लड्डू बहुत ही सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले लड्डू हैं। इन लड्डुओं को आप पाँच मिनट में अपने घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपके घर पे दूध फट गया है तब भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। और अगर आपके घर में अगर अचानक से कोई मेहमान आ गए हैं और आप उनको बाजार जैसी मिठाई खिलाना चाहते हैं तब भी आप इन लड्डुओं को बनाकर सर्व कर सकते हैं। अगर किसी को डायबिटीज है और उन्हें मिठाई खाने का मन हो रहा है तब भी आप इन लड्डुओं को बिना चीनी के बनाकर उन्हें फीके लड्डू बनाकर उन्हें सर्व कर सकते हैं। ये लड्डू फीके भी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए इन्हें जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये एक litre full fat milk लिया है, जिसे मैंने उबाल आने तक गर्म कर दिया है और इसे अब मैं पाँच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दूंगी। इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, इसे चार से पाँच मिनट के लिए बस हल्का सा ठंडा होने के लिए रखना है। अब इसे मुझे रखे हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैं इस दूध को फाड़ने के लिए इसमें विनेगर का यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह चाहे तो लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा कर कर मैं ये विनेगर डाल दूँगी और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। मैंने ये दो से तीन बार करके इसमें ये विनेगर डाल दिया है और ये अब हमारा दूध फटना स्टार्ट हो गया है। देखिए इस दूध में छेना और पानी अलग हो चुका है। ये देखिए ये फुल फैट मिल्क लेने से ये इसका छेना कितना अच्छे से निकल के आता है। ये अब हमारा छेना और पानी अलग हो गया है। तो अब हम इसे एक छलनी के सहायता से इसे छान लेंगे। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले एक बर्तन पर एक छलनी रख दी है और, और उसके ऊपर मैंने ये एक मलमल का कपड़ा रख दिया है। अब हम इसके ऊपर उस फटे हुए दूध को छान लेंगे। अब इस छेने में से सारा पानी निकल गया है। तो अब इस छेने को हम ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे। छेने को ठंडे पानी से धोने से ये सॉफ्ट भी हो जाता है और हमने जो इसे फाड़ने के लिए लेमन जूस या विनेगर का उपयोग किया था उससे जो खट्टापन आता है वो भी इससे निकल जाता है। तो अब हम इसे अच्छे से ठंडे पानी से धो देंगे और इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसे हम हाथ से दबाकर इसमें से निकाल देंगे। अब ये इस छेने में से सारा पानी निकल गया है। ये देखिए इसका काफ़ी पानी निकल के आया है। इस पानी को हम सब्जी में या आटा लगाने में यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम इसे साइड कर लेंगे और इस छेने को हम अलग से एक बर्तन में निकाल देंगे। इस छेने को मैं इस पाव भाजी मैसर से अच्छे से मैश कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा चिकना हो जाए। आप चाहे तो इसे हाथ से भी मसल सकते हैं। अब ये छेना अच्छे से चिकना हो गया है। तो अब हम malai laddu बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे और पैन में दो चम्मच जितना Fresh Cream डाल देंगे। यहाँ पर मैंने ये अमूल का Fresh Cream लिया है, आप चाहे तो किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। इस क्रीम के अंदर हमने जो छेना बनाया था उसे भी इसमें डाल देंगे।
अब इस छेने को हम मीडियम से हाई फ्लेम पर अच्छे से कुक करेंगे जब तक कि इसमें से सारा मॉइस्चर निकल न जाए। इसे लो फ्लेम पर इसे कुक ना करें, नहीं तो इसका कलर ब्राउन हो जाएगा। हमें इसका कलर वाइट ही रखना है, तो इसे मीडियम से हाई फ्लेम पर ही इसे कुक करना है। ये देखिए छेने से काफ़ी पानी सोख हो चुका है, ये काफ़ी थिक हो गया है। तब हम इसके अंदर मिल्क मेड ऐड करेंगे। मैं इसमें दो चम्मच जितना मिल्क मेड डाल रही हूँ। आप इसमें चाहे तो चीनी भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे फिर से दो मिनट के लिए मीडियम से हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। इसे ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। ये हमारा छेना अच्छे से थिक हो गया है, तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल देंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब ये हमारा मिश्रण अच्छे से ठंडा हो गया है, तो अब हम इसके लड्डू बना देंगे। मैं इसके छोटे ही लड्डू बना रही हूँ, आप चाहे तो इससे थोड़े बड़े लड्डू भी बना सकते हैं। अभी हमारे सारे लड्डू बनके तैयार हो गए हैं, तो अब मैं इनके ऊपर ये pista कतरन डाल दूँगी। और इसी के साथ मैंने ये कुछ kesar के धागे लिए हैं, उसे भी एक एक करके इन लड्डुओं पर लगा दूँगी, जिससे कि ये लड्डू और भी सुंदर दिखते हैं। और इन लड्डू को और गार्निश करने के लिए मैंने ये चांदी का बरक लिया है, जिसे भी थोड़ा-थोड़ा करके मैं इन लड्डुओं पर लगा दूंगी। हमारे मलाई लड्डू बनके तैयार हो गए हैं। ये देखने में जितने सुंदर लग रहे हैं, ये उतने खाने में भी बहुत ही टेस्टी हैं। ये लड्डू बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, ये मुंह में घुल जाने वाले लड्डू हैं और ये बहुत ही झटपट भी तैयार हो जाते हैं। ये देखिए, एक लड्डू को मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये लड्डू कितना सॉफ्ट बना है। ये लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी है। इन लड्डुओं को आप अपने घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ही पसंद आएंगे। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी नई नई रेसिपी के नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you for watching.